Welcome student, radio operator का एग्ज़ाम 29 जनवरी से 10 फरवरी के बीच में है, ये हमें पता है, ठीक है। मैंने आपसे कहा एक हज़ार प्रश्न मैं साइंस का लेकर आऊँगा जो आपके लिए रामबाण होगा और वही प्रश्न पेपर में छपेंगे। तो सीरीज स्टार्ट हो गई है, पहली सीरीज कंप्लीट हो गई है, ये दूसरी सीरीज है। तो चलिए हम लोग कंप्लीट करेंगे। पहला प्रश्न आपके सामने है, इसका उत्तर आपको देना है। जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो दरों पर क्या प्रभाव पड़ता है, आपको बताना है। तो जब वाष्प वायुमंडलीय दाब के जैसे ही बराबर होगा तो द्रव उबलने लगता है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके साथ साथ जो डिफिनेशन है उसे भी हम देखते चलेंगे, क्योंकि मेरा मानना है कि मेरे भाई बहन जो मुझसे जुड़े हैं उनका एक भी प्रश्न मिस ना हो। जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है तो द्रव उबलने लगता है, एक पॉइंट ये है। किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं, ये भी याद रखना है। दाब का एसआई मात्रक पास्कल है, ठीक है। और दाब एक क्या है, अदिश राशि है। वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक क्या होता है, बार होता है। और दाब को बैरोमीटर में मापा जाता है। तो दाब से जितने रिलेटेड प्रश्न थे मैंने एक ही प्रश्न में हल कर लिया। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, वाहन चलाने हेतु पश्च दृश्य दर्पण होता है। तो जो वाहन, जैसे यहाँ पे वाहन है और इसके जो बगल में दर्पण लगा, शीशा लगा होता है, वो कौन सा शीशा होता है, तो वो होता है उत्तल, जो कि सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, इसका उत्तर आपको देना है कि दृश्य छाप बनती है, दृश्य छाप बनती है तो दृश्य छाप फोटोग्राफिक कैमरा में बनती है, जो कि ए में दिया गया है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे दृश्य छाप से मैं थोड़ा सा रिलेटेड देख लूँगा व्याख्या। दृश्य छाप जो बनती है फोटोग्राफिक कैमरा में या फोटोग्राफिक फिल्म की, फोटोग्राफिक कैमरा में। और फोटोग्राफिक फिल्म की खोज किसने की थी, जॉन कार्बाट ने की थी। तो जॉन कार्बाट के द्वारा किया गया था फोटोग्राफिक की खोज, ठीक है, टाल ओट ने की थी। अगर कागज की बात की जाएगी, यहाँ पे दो चीज़ है, फोटोग्राफी फिल्म की बात की जाएगी तो जॉन कार्बर्ट, और फोटोग्राफी की खोज जो कागज की बात की जाएगी तो टाल ओट ने की थी, ठीक है। और फोटोग्राफी धातु जे नीत्से के द्वारा निर्माण किया गया, जो फोटोग्राफी धातु है वो जे नीत्से के द्वारा निर्माण किया गया। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, बर्फ पानी पर इसलिए तैरता है क्योंकि, अब ऑप्शन है बर्फ ठोस होता है और पानी तरल, गलत है। बर्फ का घनत्व पानी के अपेक्षाकृत कम होता है। अब देखिए ये सही है, जो बर्फ का, बर्फ का घनत्व है पानी के अपेक्षाकृत कम होता है, तो इसका correct answer option number B सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस अपशिष्ट को नदियों में विसर्जन को कम करना है? आपको इसका आंसर बताना है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर इसका होगा वह हो जाएगा ऑक्सीजन हासक। क्या ऑक्सीजन हासक है? अब इसका आंसर हम थोड़ा सा व्याख्या देखेंगे। प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम का उद्देश्य ऑक्सीजन हासक अपशिष्ट को नदियों में विसर्जन को कम करना है। वर्तमान समय में प्रदूषण एक विकट समस्या है जो अनेक प्रकार के हैं, जैसे ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण। अब ध्वनि प्रदूषण किससे मापा जाता है? डेसीबल से। और जल प्रदूषण उनके क्षेत्रों में मापा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने, जो कि ए में दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे हम देखेंगे उससे व्याख्या रिलेटेड। तो न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की, जिस कारण उन्हें क्या मिला? नोबेल पुरस्कार दिया गया। प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की, गोल्डस्टीन ने की। देखिए कुछ लोग इसका आंसर रदरफोर्ड बताते हैं, तो रदरफोर्ड ने नाम रखा था, ये आपको याद रखना है। प्रोटॉन का नाम रखा था रदरफोर्ड ने, लेकिन खोज गोल्डस्टीन ने की। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया और पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की। फोट्रॉन की खोज आइंस्टीन ने की। और फोट्रॉन के वेग प्रकाश, यहाँ पे देखना है, फो, फोट्रॉन का वेग प्रकाश वेग के क्या होता है? बराबर होता है। तो इनसे भी रिलेटेड मैंने प्रश्न को हल कर लिया। अगला प्रश्न आपके सामने है, सूर्य ग्रहण को नंगी आँखों से देखना खतरनाक है क्योंकि सूर्य से निकलने वाली अवरक्त विकिरण हमारी दृष्टिपटल को जला देती है, पहला गलत है। सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी विकिरण हमारे दृष्टिपटल को जला देती हैं, ये भी गलत है। सूर्य से निकलने वाली सभी प्रकार की विकिरणों से आँखों में रासायनिक अभिक्रिया शुरू हो जाती है, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, इसका उत्तर आपको देना है। डीजल इंजन में ईंधन को ज्वलित करने के लिए आवश्यक उच्च तापमान किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? देखिए डीजल इंजन में ज्वलित करने के लिए जो आवश्यक उच्च तापमान है वो सिलेंडरों में वायु को संपीड़ित करके, सिलेंडरों में वायु को संपीड़ित करके प्राप्त किया जाता है। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी आपको याद रखना है, संपीड़ित के द्वारा जो ईंधन होता है वो क्या होता है? ज्वलनशील होता है, ज्वलनशील होता है। संपीड़ित के द्वारा ईंधन ज्वलनशील होता है।
नेक्स्ट प्रश्न है, रात में कुहासे और कोहरे का फोटोग्राफी करना निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हुए संभव है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अवरक्त किरणें, जो कि बी में दिया गया है। अब हम इससे कुछ व्याख्या देखेंगे। रात में कुहासे और कोहरे में फोटोग्राफी करने में अवरक्त विकिरण का प्रयोग किया जाता है। अवरक्त विकिरण की खोज हर्शेल ने की और ये किरणें ऊष्मीय विकिरण है, ठीक है। रोगियों के सेकाई करने में भी अवरक्त किरणों का प्रयोग होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने समान आपेक्षिकता सिद्धांत प्रस्तुत किया कि मैक्स प्लैंक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया कि मार्कोनी ने प्रथम बेतार सिग्नल भेजा कि मैडम मैरी क्यूरी प्रथम महिला नोबेल पुरस्कार विजेता बनी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्स प्लैंक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जो कि बी में दिया गया है। तो यहाँ पे अब हम देखेंगे, अगर व्याख्या देखते हैं तो मैक्स प्लैंक ने क्वांटम थ्योरी का प्रतिपादन किया और इसका प्रतिपादन 1900 ईस्वी में किया गया था। ये इटली के थे, ये भी याद रखना है। और रेडियो टेलीग्राफी का आविष्कार मार्कोनी ने किया, ये 1901 में इसका आविष्कार किया गया। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 में सापेक्षता थ्योरी का प्रतिपादन किया, ठीक है। मैडम क्यूरी मतलब मैरी क्यूरी प्रथम महिला थी जिसे नोबेल पुरस्कार 1902 में दिया गया। तो यहाँ पर भी आपकी व्याख्या सब समझ में आ गए होंगे। अगला प्रश्न है, मानव का एक मिनट में लगभग कितनी बार हृदय स्पंदन करता है, मतलब धड़कता है? तो वो हो जाएगा बहत्तर बार, जो कि सी में दिया गया है। दोस्त मैं आपसे बता दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से, ठीक है, और वीडियो को लाइक करने से हमारे अंदर मोटिवेशन आता है। और मैं ड्यूटी से आने के बाद समय निकाल कर इतना डीपली प्रश्न आपके लिए लेकर आता हूं, तो मेहनत दोस्त अगर आपको दिख रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है और अपने स्टडी वाले ग्रुप में शेयर करना है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, मानव हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। व्याख्या यहाँ देखेंगे, लगभग 400 मिलीलीटर पानी प्रतिदिन हमारे शरीर से बाहर निकलता है। सांस लेने पर 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और जीरो दशमलव जीरो परसेंट सी ओ टू हम लोग लेते हैं। आगे है, सांस छोड़ने पर 78% नाइट्रोजन, 17% ऑक्सीजन और 4% कार्बन डाइऑक्साइड का अंश होता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन सी घटना पहले घटित हुई थी? तो यहाँ पर अगर हम बताएं तो जो सबसे पहली घटना घटी हुई थी तो जेम्स डी वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने जीन के डीएनए की संरचना की खोज की थी। अब हम इन सभी को व्याख्या के रूप में समझेंगे।
James D Watson Francis Crick ने उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए की संरचना की खोज की। वाटसन और क्रिक ने द्विकुंडलीय जीन को सर्वप्रथम चित्रण किया। ठीक, रूस के व्यक्ति यूरी गागरिन जो सर्वप्रथम अंतरिक्ष में जाने वाले व्यक्ति थे। डॉक्टर क्रिस्टियन बर्नार्ड ने उन्नीस सौ सड़सठ में सबसे पहले मानव हृदय का प्रत्यारोपण किया। आगे है विश्व के यूके विश्व का पहला टेस्ट ट्यूब शिशु लुई ब्राउन पैदा हुआ कब? 1978 में। और डाली भेड़ को क्लोन सर्वप्रथम तैयार किया गया। डाली भेड़ का क्लोन सर्वप्रथम तैयार किया गया वो भी उन्नीस सौ छियानवे में। अगला प्रश्न आपके सामने है, पौधे में जड़ों का मार्ग से पानी पहुंचने का कारण क्या है? तो वह है केशकत्व, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अब हम हल करेंगे, यहाँ देखेंगे व्याख्या। पौधे में जड़ों के मार्ग पर पानी पहुंचना केशकत्व कहते हैं। पतली सुई पृष्ठ तनाव के कारण पानी में तैराई जा सकती है, ठीक है, पृष्ठ तनाव के कारण। साबुन के घोल के बुलबुले बड़े इसलिए बनते हैं कि जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है? पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। पानी पर मच्छरों का लार्वा तैरते रहते हैं, लेकिन पानी में मिट्टी का तेल छिड़क देने पर उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, जिससे लार्वा पानी में डूबकर मर जाते हैं। आपने ये भी सुना होगा कि अगर पानी मिट्टी मिट्टी के ते, पानी में मिट्टी का तेल डाल दें तो मच्छर क्या हो जाते हैं? मर जाते हैं। गर्म सूप खाने वाले पदार्थ स्वादिष्ट लगता है क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होता है, अतः वह जीभ के ऊपर सभी भागों में अच्छी तरह से फैल जाता है। तो जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक रहते हैं मैं एक साथ लेके चलता हूँ। सूर्य का ताप हम तक पहुँचता है किसके द्वारा? विकिरण के द्वारा। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उस विकिरण ऊर्जा का नाम बताइए जिसकी न्यूनतम ऊर्जा है, जिसकी न्यूनतम ऊर्जा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूक्ष्म तरंग विकिरण। क्या है? सूक्ष्म तरंग विकिरण। अब हम लोग व्याख्या देखेंगे यहाँ पे, ये नहीं देखना, यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। सूक्ष्म तरंग विकिरण में न्यूनतम ऊर्जा है, ये याद रखना है। जिन नाभिकों में प्रोटॉनों की संख्या तिरासी या उससे अधिक होती है वो अस्थायी नाभिक होते हैं, ठीक है। रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकुरल ने, यहाँ बेकुरल होना चाहिए, बेक्तल हो गया है, हेनरी बेकुरल और पी क्यूरी एवं यम क्यूरी मतलब मैडम क्यूरी ने किया था, ये भी आपको याद रखना है। इस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। और रेडियम की खोज रॉबर्ट पियरे एवं मैडम क्यूरी ने किया था, ये भी याद रखना है। रेडियो सक्रियता के दौरान निकलने वाली किरणों को सर्वप्रथम 1902 में रदरफोर्ड ने बताया, ये भी आपको बता समझना है। और सभी प्राकृतिक रेडियो सक्रिय तत्व अल्फा, बीटा एवं गामा किरणों का उत्सर्जन के बाद अंततः सीसा में बदल जाते हैं। किसमें? जब ये अल्फा, बीटा एवं गामा किरण में उत्सर्जन के बाद ये सीसा में बदल जाते हैं, ये भी आपको जानना है। सबसे अधिक बेधन क्षमता गामा किरणों की होती है, ये भी आपको जानना है। सबसे अधिक आयतन क्षमता अल्फा किरणों की होती है। तो सभी को मैं एक ही बार में कवर दे कवर कर दे रहा हूँ। अगला प्रश्न है, होमोग्लोबिन और क्लोरोफिल दो जीव अणु हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दोनों में लोहा है, गलत है। दोनों में मैग्नीशियम है, गलत है। क्लोरोफिल में मैग्नीशियम है और होमोग्लोबिन में हमें पता है होमोग्लोबिन में लोहा है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ देखें, होमोग्लोबिन में लोहा, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम जीव अणु होते हैं, ठीक है। अब अब होमोग्लोबिन के कारण खून का रंग क्या होता है? लाल होता है। होमोग्लोबिन रक्त में ऑक्सीजन उपलब्ध कराती है, रक्त में ऑक्सीजन उपलब्ध करती है। क्लोरोफिल का रंग क्या होता है? हरा होता है। पेड़ पौधों में क्लोरोफिल पाया जाता है तो हरी पत्तियों में पाई जाती है, ठीक। आगे दिया गया है क्लोरोफिल पेड़ पौधे का भोजन प्राप्त करने अर्थात प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सहायता करती हैं और सूर्य के प्रकाश में क्लोरोफिल में भोजन प्राप्त करते हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने, ट्रांजिस्टर के समविचरण में किस वस्तु का प्रयोग होता है? तो समविचरण में सिलिकॉन वस्तु का प्रयोग होता है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्यूज तार की प्रकृति होती है, तो फ्यूज तार की प्रकृति उच्च प्रतिरोध एवं निम्न द्रवांक होती है, द्रवणांक जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, वातावरण की वह पत्थर पतर जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है। वातावरण की वह पतर जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है, तो क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तो वातावरण आयन मंडल। वातावरण की जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती हैं, तो रेडियो तरंगे वाला सिस्टम है आयन मंडल। अब हम व्याख्या देखेंगे। वातावरण का आयन मंडल रेडियो तरंगों को परिवर्तित करता है, ठीक है। पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल में चार मंडल बांटा गया जाता है। कौन कौन से? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल और आयन मंडल। अब यहाँ समताप मंडल में हम आपको बता दें, समताप मंडल वायुयान के लिए आदर्श मंडल है। समताप मंडल में सभी प्रकार की भौतिक हलचल से परे होते हैं और समताप मंडल को शांत मंडल भी कहा जाता है।
ठीक है, अब ओजोन मंडल पराबैंगनी किरण को अवशोषित कर लेती हैं। ओजोन मंडल क्या होता है? पराबैंगनी को अवशोषित कर लेती हैं। आयन मंडल क्या होता है? धनावेशित मंडल है। आवेन, आयन मंडल धनावेशित मंडल है। सभी संचार व्यवस्था का आधार क्या है? आयन मंडल। सभी संचार व्यवस्था का आधार है आयन मंडल। आगे है, क्षोभ मंडल में प्रायः सभी प्रकार के वातावरण मुख्यतः प्रभावित करता है, जैसे मौसम वाली सभी घटनाएँ क्षोभ मंडल में होती हैं। क्षोभ मंडल पृथ्वी का सबसे निचला मंडल है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर देना, दूरदर्शन चैनल की विशिष्टता आपको बताना है। तो दूरदर्शन चैनल की विशिष्टता है प्रेषित संकेत की आवृत्ति, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला है, मनुष्य की ध्वनि शोर की सामान्य एवं अधिकतम सहिष्णुता सीमा कितनी हो सकती है? तो मनुष्य की ध्वनि 60 से 80 डेसिबल डीबी के बीच होनी चाहिए, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अब यहाँ हम लोग देख भी लेंगे कि मनुष्य की ध्वनि का शोर जो सामान्य है वो 60 से 80 डेसिबल होता है। अधिक ध्वनि प्रदूषण मनुष्य के लिए क्या होता है? कष्टदायक होता है। और डेसिबल ध्वनि का क्या है? मापक है। डब्ल्यू एच ओ के तहत 75 डीबी से ऊपर की ध्वनि मानव स्वास्थ्य के लिए क्या है? हानिकारक है। एक मानव ज़्यादा से ज़्यादा 130 डीबी तक तीव्रता वाली ध्वनि सुन सकता है, लेकिन 85 डीबी से जैसे ही ज़्यादा होता है तो वो क्या हो जाता है? बहरा हो जाता है। और 150 डीबी की ध्वनि पर अगर हुआ 100 तो वह क्या हो जाएगा? पागल। नेक्स्ट प्रश्न है, मोटर कारों में हेडलाइट की चौथ को हटाने के लिए, अब बताओ चौथ मतलब चकाचौंधी जो आपके सामने जैसे ये आपकी गाड़ी जा रही है तो जो ये लाइट है और इधर से कोई गाड़ी आ रही है तो ये प्रकाश आ रहा है, इसको हटाने के लिए क्या किया जाता है? तो पोलेराइड प्रयुक्त किए जाते हैं, जो कि सी में दिया गया है। माइक्रोवेव ओवन में जिस माइक्रोवेव, माइक्रोवेव ट्यूब का उपयोग होता है वह है, तो वह क्या है? वह है दोस्त मैग्नेट्रॉन ट्यूब, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, जब बर्फ को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो जल का आयतन, तो जल का आयतन क्या होता है आपको बताना है। तो जल का आयतन पहले कम होता है और, और उसके बाद बढ़ता है, तो इसका correct answer option number C सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, किसी सरल की किसी सरल की लोलक की काल अवधि स्वतंत्र होती है। तो किसी सरल लोलक की काल अवधि जो स्वतंत्र होती है वो अपने द्रव्यमान से स्वतंत्र होती है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो सूर्य में ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अब हम देखेंगे सूर्य में ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन है। हाइड्रोजन और हीलियम के नाभिकीय संलयन क्रिया के द्वारा क्या होता है? सूर्य की ऊर्जा प्राप्त होती है। सूर्य की आयु 500 अरब वर्ष पुरानी मानी जाती है। सूर्य क्या है? सूर्य एक तारा है। सौर परिवार सूर्य का परिक्रमण करते हैं। इतना पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सोनार का प्रयोग कर सकते हैं? तो सोनार का प्रयोग चमगादड़ डॉल्फिन दोनों करते हैं, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ देखेंगे सोनार का प्रयोग चमगादड़ और डॉल्फिन दोनों कर सकते हैं। सोनार को समुद्र के अंदर वस्तु को पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। सोनार यंत्र का प्रयोग गोताखोर लोग करते हैं, ठीक। और डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जीव है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना है कि क्या होगा। निम्नलिखित पदार्थों में से किसके लिए ताप में वृद्धि से प्रतिरोध कम हो जाता है? तो ताप में वृद्धि से जो प्रतिरोध कम होता है वो सिलिकॉन से, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब किसी पिंड को उसके उदासीन संतुलन की स्थिति से बाधित किया जाए तो उसकी स्थितिज ऊर्जा को क्या होता है? तो उसकी स्थितिज ऊर्जा क्या होता है? कम हो जाती है, ये आपको याद रखना। यहाँ डिफिनेशन देख लेंगे। किसी पिंड को उसके उदासीन संतुलन की स्थिति से बाधित किया जाए तो उसकी स्थितिज ऊर्जा कम हो जाती है। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को हम क्या कहते हैं? प्रतिफल कहते हैं। किसी पिंड को साम्य स्थिति के इधर उधर गति करने के दोलन को अथवा दोलन अथवा कंपन गति कहते हैं। एक दोलन पूरा करने के समय को हम क्या कहते हैं? आवर्त काल। ठीक, आगे है स्वचालित वाहनों में द्रव्य चलित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः नियम का सीधा अनुप्रयोग है। तो वह है ब्रेक वाला जितना सिस्टम है पास्कल के नियम से, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। यहाँ आपके सामने व्याख्या है, स्वचालित वाहनों में द्रव्य चलित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः पास्कल के नियम पर आधारित है। जैसे हाइड्रोलिक प्रेस, हाइड्रोलिक लिफ्ट आदि पास्कल के नियम पर आधारित है। पास्कल ने दाब का नियम दिया है। किसका नियम? दाब का। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रिकेट की गेंद को किस कोण को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तक जाए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 45 डिग्री कोण, जो कि बी में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, प्रिज्म से गुजरने वाले प्रकाश का कौन सा कौन सा सबसे, कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? तो जैसे यहाँ पे अगर प्रकाश आता है, ये आपका एक प्रिज्म है, तो क्या होता है, प्रकाश ऐसे इस तरह चारों तरफ फैल जाता है, तो जो सबसे अधिक विचलन करता है वो करता है बैगनी। कौन सा? बैगनी। तो इसका correct answer option number C सही हो जाएगा। अब इसका हम थोड़ा सा यहाँ देखेंगे व्याख्या। प्रिज्म से गुजरने प्रकाश की बैगनी रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है। कांच में बैगनी रंग का प्रकाश के वेग सबसे कम, कांच में बैगनी रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम तथा अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। लाल रंग का वेग सबसे अधिक एवं अपवर्तनांक सबसे कम होता है। ठीक है, न्यूटन ने सोलह में पाया कि भिन्न भिन्न रंग भिन्न भिन्न कोणों से विक्षेपित होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, किलोवाट घंटा एक यूनिट है। तो किलोवाट घंटा जो है वह ऊर्जा का है, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अब यहाँ हम देख लेंगे किलोवाट घंटा किसका है, ऊर्जा का यूनिट है। कार्य का एसआई मात्रक है जूल, बल का एसआई मात्रक है न्यूटन और बल का सीजीएस मात्रक है डाइन और कार्य का सीजीएस मात्रक है अर्ग। ठीक, आगे संवेग का एसआई मात्रक है किलोग्राम मीटर सेकंड। ठीक है, पदार्थ का परिमाण का मात्रक है मोल, समतल कोण का एसआई मात्रक है रेडियन और घन कोण का एसआई मात्रक है स्टेरेडियन और ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक है कैंडला। ये भी आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से अधिक विद्युत चालकता वाली धातु कौन सी है? इन चारों में सबसे अधिक विद्युत चालकता अगर हम कहें तो चांदी में है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए, चांदी अधिक विद्युत चालकता वाली धातु है। चालकता दो प्रकार की होती है, सुचालक और कुचालक। और कुचालक पदार्थ क्या है? तो कुचालक पदार्थ विद्युत को अवरोधक होते हैं, मतलब विद्युत उसमें नहीं प्रवेश करती है, उस पदार्थ से धारा प्रवाहित नहीं करता है। ठीक है, और सुचालक मतलब धारा प्रभावित होती है। जब जैसे अब यहाँ पे है रबड़, लकड़ी आदि विद्युत की क्या है, कुचालक है, क्योंकि इसमें धारा प्रभावित नहीं होगी। अगला प्रश्न है, ताम्र के डिस्क में एक छेद है, यदि डिस्क को गर्म किया जाए तो छेद का आकार। देखिए अगर ताम्र में एक डिस्क अगर अगर गर्म किया जाएगा तो उसका आयताकार बढ़ता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, इसका उत्तर आपको देना है, किसी चुंबकीय क्षेत्र में जब कुंडली को घुमाते हैं तो कुंडली में प्रेरित धारा पैदा होती है, इस सिद्धांत को उपयोग किया जाता है। तो किसमें किया जाता है? विद्युत मोटर बनाने में। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, ट्राई नाइट्रोटोलीन इसे ब्रेकट मतलब शॉर्टकट में कहते हैं टीएनटी, एक विस्फोटक पदार्थ है, तो निम्नलिखित में से किसके मिश्रण द्वारा किया जाता है? इसका आंसर आपको बताना है। तो ये हो जाएगा अमोनियम नाइट्रेट के मिश्रण से। अब यहाँ आपको इसे देख लेना है, टीएनटी क्या है? टीएनटी एक विस्फोटक अमोनियम नाइट्रेट मिश्रण से किया जाता है। और ट्राई नाइट्रो ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन ठीक है, एक रंगहीन तैलीय द्रव है, ये आपको याद रखना है। और फिर यहाँ पर टी टी एन जी एक नोबेल को नोबेल का तेल भी कहा जाता है, यहाँ याद रखना है। यहाँ पे टी एन जी का प्रयोग डायनामाइट बनाने में होता है। आर डी एस महत्वपूर्ण विस्फोटक है, ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, वह प्रकाशीय उपकरण कौन सा है जिसकी सहायता से दोनों आंखों को एक साथ दूरवर्ती वस्तुओं को आवर्धित रूप दिखाई देता है? तो इसे देखते ही हमें पता चल गया कि वो हो जाएगा दूरवर्ती में दिखाई देता है जो दूरबीन के माध्यम से, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पानी के छोटे-छोटे बुलबुलों के गोल होने का कारण क्या है? तो वह है पृष्ठ तनाव, जो कि डी में दिया गया है। अब हम व्याख्या देखेंगे। पानी के छोटे-छोटे बुलबुलों को गोल होने का कारण है पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव न्यूनतम एकांकी क्षेत्र घेरती है। द्रव्य का ताप बढ़ने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है? कम हो जाता है। और क्रांतिक ताप शून्य के बराबर होता है। क्रांतिक ताप शून्य के बराबर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन तरंगों का निर्वात के माध्यम से संचारित नहीं किया जा सकता? निर्वात के माध्यम से, तो यह हो जाएगा ध्वनि तरंगे, जो कि बी में दिया गया है। अब यहाँ हम देख लेंगे, ध्वनि तरंगों को निर्वात के माध्यम में संचरित नहीं किया जा सकता है और प्रकाश तरंगों को किसी भी माध्यम की आवश्यक नहीं है। ऊष्मा तरंगे और विद्युत चुंबकीय तरंगे भी निर्वात में जा सकती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि तांबे की तार को दोगुना बढ़ा दिया जाए तो उसका प्रतिरोध। देखिए, जब तांबे के तार को दोगुना बढ़ाएंगे तो सदैव प्रतिरोध उसका दो गुना हो जाता है, तो हम कह देंगे चार गुना, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न, दोस्त चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने मित्र तक जरूर शेयर करना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको जो दस सेट आएगा एक हज़ार प्रश्न, एक हज़ार प्रश्न का, और इसमें डे हर वीडियो में कम से कम एक हज़ार व्यू आना चाहिए दोस्त, और इस ये काम आपका है, आप अपने मित्र तक जरूर शेयर करें।
जब झूले पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति उस पर खड़ा हो जाता है तो झूले का दोलन की आवृत्ति क्या होती है, आपको बताना है। तो झूले की जो आवृत्ति है दोलन वो बढ़ जाती है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए आवश्यकता है, आपको बताना है। तो आवश्यकता है सिलिकॉन का, जो कि बी में दिया गया है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें रासायनिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में बदल जाती है? तो रासायनिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में जो बदलती है वो बैटरी में, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इससे हम थोड़ा सा डिफिनेशन देखेंगे। बैटरी रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती, बैटरी रासायनिक ऊर्जा क्या है, विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है, एक पॉइंट ये है। विद्युत मुख्यतः, विद्युत सेल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक प्राथमिक सेल और एक द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेलों में रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है और प्राथमिक सेल एक बार प्रयोग होने के बाद क्या होता है, बेकार हो जाता है। वोल्टीय सेल, लेकलांसे सेल या डेनियल सेल और शुष्क सेल प्राथमिक सेल के उदाहरण हैं। द्वितीयक सेल में पहले विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, फिर रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। द्वितीयक सेल का आवेश आवेश चार्जिंग कर उसे बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है, मतलब चार्ज करके उसे प्रयोग में लाया जा सकता है। वोल्टीय सेल में जस्ते की छड़ कैथोड के रूप में एवं तांबे की छड़ एनोड के रूप में प्रयोग की जाती है और इन छड़ों के छड़े की कांच को बर्तन में रखे सल्फ्यूरिक अम्ल में रखा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश में गुलाब लाल दिखाई देता है और हरे प्रकाश में गुलाब निम्नलिखित में से कौन सा दिखाई देगा? अब देखिए यहाँ पे जैसे सूर्य का प्रकाश रहता है तो गुलाब क्या होता है, लाल दिखाई देता है और हरे प्रकाश में जैसे क्या होगा तो हरे प्रकाश में गुलाब क्या दिखाई देगा, काला दिखाई देने लगेगा, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है और ये आज का लास्ट प्रश्न है दोस्त, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने मित्र तक शेयर कर देना है। मानव के दो कान होते हैं क्योंकि दो कानों की सहायता से, पहला ऑप्शन है ध्वनि की दिशा आंकी जा सकती है, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो कि ए में दिया गया है। आशा करता हूँ ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। मिलूंगा एक दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।